हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कॉकरोच के बारे में। कॉकरोच को हिंदी में बोलते हैं तिलचट्टा। कितना बेहतरीन नाम है तिलचट्टा। तो पहले हम क्या करते हैं, इस कॉकरोच, इस तिलचट्टे की क्या है, आधार कार्ड की इसकी फोटो एक बार देख लेते हैं। देखिए जो कॉकरोच है उसका कलर देखो, ब्राउन हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, ये हमने देखा भी है कॉकरोच का भाई यही कलर होता है इसी तरीके का। और क्या है, इसकी क्लास और फाइलम की बात करें तो देखो कॉकरोच कौन सी क्लास में आता है, इंसेक्ट है ना, इंसेक्टा में ही आता है, कॉमन सेंस की बात है। और क्लास अगर इंसेक्टा हो गई तो फाइलम तो कौन सा होगा, अर्थ्रोपोडा होगा ही होगा, ये भी कॉमन सेंस की बात है। साइज रेंज की बात करें, देखो एक बात मैं बिल्कुल आपको क्लियरली बता दूँ कि जो भी ये नोट्स है ना बिल्कुल एनसीईआरटी से बने हैं, है ना, और एक एक लाइन को, एक एक वर्ड को आप समझ के चलना कि यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है। अरे हर एक चीज यहाँ पे क्वेश्चन लिखी हुई है आपके सामने, इस तरीके से आप पढ़ोगे तो चीजें दिमाग में बिल्कुल है ना ध्यान से फिट हो जाएंगी। साइज रेंज की बात करें तो 0.6 टू 7.6 सेंटीमीटर तक साइज है। नॉक्टर्नल ओमनिवोर्स होते हैं। ओमनिवोर का मतलब होता है प्लांट और एनिमल दोनों को है ना ये खा सकते हैं, उन पे बेस्ड है ना फूड खा सकते हैं। और क्या है, मोस्ट कॉमन स्पीशी पूछ लिया जाए तो एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, कॉकरोच की मोस्ट कॉमन स्पीशी कौन सी है, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना, ये इसकी मोस्ट कॉमन स्पीशी है। ठीक है, यहां पे फिर से कलर की थोड़ी बात की गई है। देखो हमारे यहाँ पे जो हमने नॉर्मली देखे हैं वो तो ब्राउन ब्राउन ना डार्क ब्राउनिश कलर के होते हैं, बट क्या है bright yellow, red and green ये भी हो सकते हैं कि जहां पे जिस जगह पे वो प्रेजेंट है, कहां कहां पे दुनिया में जहां पे है वो कलर की थोड़ी वेरिएशन देखी जा सकती है। ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं यहाँ पे एक्सोस्केलेटन की। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, ये क्या हो गया यहाँ पे गलती का सुधार किया जाएगा तत्काल प्रभाव से। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कॉकरोच की एक्सोस्केलेटन की। क्या है, कॉकरोच की जो बॉडी होती है, एंटायर बॉडी ऑफ कॉकरोच, वो किससे कवर होती है, हार्ड काइटिनस एक्सोस्केलेटन से कवर होती है। और कैसी, फिर से वो ये हमने देखा ये ब्राउनिश कलर की होती है। ठीक है, अब जो ये एक्सोस्केलेटन है इसमें क्या होती है, प्लेट्स होती हैं और उन प्लेट्स को स्क्लेराइट्स बोला जाता है। अब यहां पे, यहां पे कंफ्यूजन से बचने के लिए मैं आपको बताऊंगा ट्रिक। देखो स्क्लेराइट जो होती है वो तीन तरीके की होती है, वो तीन तरीके के होते हैं, यहां पे थोड़ा समझो। ठीक है, कौन सी तीन तरीके की होती है, एक तो होंगी डोर्सल, ये वाली मैंने बना दी डोर्सल बना दी, डोर्सल मतलब ऊपर वाली साइड। ठीक है, ये मैंने बना दी वेंट्रल, ये नीचे वाली साइड वेंट्रल हो गई, और साइड में कौन सी हो जाएंगी, लेटरल हो जाएंगी। ये मैंने बना दी क्या, लेटरल। ठीक है, हमने क्या बात की अभी कि एक्सोस्केलेटन, जो कॉकरोच के बाहर एक्सोस्केलेटन होता है उसमें क्या होती है, प्लेट्स होती हैं, और उन प्लेट्स को क्या बोलते हैं, स्क्लेराइट्स बोलते हैं। अब ये स्क्लेराइट्स जो हैं ये तीन तरीके की होती हैं, तीन तरीके की, कौन सी तीन तरीके की, एक डोर्सल, एक डोर्सल, एक लेटरल और एक वेंट्रल। ठीक है, अब हम इस यहां पे बात कर रहे हैं, यहां पे बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये कौन सी कौन सी, इनका नाम कैसे याद करें, इसकी मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूं। देखो डोर्सल से शुरू हो जाओ, डोर्सल से शुरू हो जाओ Tiwari public school. Dorsal से शुरू हो जाओ, डोर्सल पे तिवारी और क्या है लेटरल पे फिर पब्लिक, फिर वेंट्रल की तरफ आना है और ये स्कूल। मतलब तीनों प्लेट कौन सी होगी, टी से क्या आएगा अपने को टर्जाइट्स, टी से क्या याद आएंगी, टर्जाइट्स याद आएंगी, यानी डोर्सल प्लेट्स होती हैं टर्जाइट्स होती हैं, लेटरल प्लूराइट्स होती हैं जो एनसीईआरटी में नहीं लिखी गई है, प्लूराइट्स नहीं लिखी गई है, और क्या है वेंट्रल होती है एस फोर अपनी स्टर्नाइट्स होती है, ठीक है। Tiwari public school, Tiwari public school यानी डोर्सल होगी अपनी टर्जाइट्स होगी, लेटरल प्लूराइट्स होगी, वेंट्रल होगी, अ, कौन सी होगी अपनी, अ, स्टर्नाइट्स होगी, है ना, स्क्लेराइट नहीं स्टर्नाइट, स्क्लेराइट तो ये तीनों ही है, इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। डोर्सल और वेंट्रल अपनी एनसीईआरटी में है, प्लूराइट्स एनसीईआरटी में नहीं दी गई है, ठीक है। अब देखो ये, ये जो प्लेट्स हैं ये आपस में जुड़ जाएंगी, है ना, ये आपस में जुड़ी रहेंगी तभी तो, अलग-अलग तो होंगी नहीं, कॉमन सेंस की बात है। तो डोर्सल, लेटरल, वेंट्रल ये प्लेट्स आपस में जुड़ी होती हैं, फॉर एग्जांपल इससे जुड़ी हुई हैं, ये ग्रीन वाला जो है इससे जुड़ी हुई है, और इसको क्या बोलते हैं, अर्थरोइडल मेम्ब्रेन। यहाँ पे जहां पे भी ये अर्थरो, अर्थरो, अर्थराइटिस, अर्थराइटिस कहां पढ़ते हैं हम, जॉइंट्स में पढ़ते हैं। तो जहां पे अर्थरो वर्ड आ जाए मतलब जॉइंट है, किसी चीज को जोड़ा गया है, किस चीज को जोड़ा गया है, जो ये प्लेट्स हैं, जो डोर्सल प्लेट है, लेटरल प्लेट है, वेंट्रल प्लेट है, इनको आपस में जोड़ा गया है अर्थरोइडल, अर्थरोइडल मेम्ब्रेन से इनको जोड़ा गया है। नीट में पहले ये पूछा भी गया। आर्टिकुलर मेम्ब्रेन है, आर्टिकुलर मतलब जोड़ने वाली मेम्ब्रेन है, ठीक है। अब हम कॉकरोच की बॉडी पढ़ने जा रहे हैं। कॉकरोच की बॉडी में हमें तीन चीजें पढ़नी है, कॉकरोच का हेड, उसकी मुंडी पढ़नी है, थोरेक्स पढ़ना है और क्या पढ़ना है, एब्डोमेन पढ़ना है। तो बारी बारी से यहां पे हम पढ़ेंगे, पहले हम हेड की तरफ चलेंगे, फिर थोरेक्स, फिर एब्डोमेन की तरफ चलेंगे, ठीक है। अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों, हम पढ़ने जा रहे हैं कॉकरोच का हेड पढ़ने जा रहे हैं। तो कॉकरोच का हेड जब आप एनसीईआरटी में देखोगे तो यही डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं कि हेड क्या है, ट्रायंगुलर इन शेप है, पहला क्वेश्चन। हेड क्या है, लाइज 90 डिग्री टू बॉडी, है ना। इसको थोड़ा ऐसे समझो, मान लो ये कॉकरोच की मेन बॉडी है और उसका हेड है, ये मेन बॉडी हो गई, इसके ठीक 90 डिग्री मतलब कुछ ऐसे, मतलब यहाँ पे एक्सिस बनाए तो ये मेन बॉडी का एक्सिस हो गया और ये ग्रीन कलर का हेड अगर है ये इसका एक्सिस हो गया, तो ये पूरा 90 डिग्री इस तरीके से बात यहाँ पे कही गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, हेड में क्या होती है, कंपाउंड आईज होती है। देखो ये तो कॉमन सेंस की बात है, हमारा भी जो पूरा मुंडी है, खोपड़ी है, उसी में हमारी आंखें हैं, तो भाई कॉकरोच की भी होती ही होंगी। और क्या है, हेड जो है वो सिक्स छह सेगमेंट के फ्यूजन से बना है, इस पे स्टार लगा लेना, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि जो हेड है वो छह सेगमेंट के फ्यूजन से बना है, ठीक है। और क्या है, antenna arise from membranous socket, ठीक है, मतलब क्या है, हेड से ही एंटीना अराइज होते हैं। अब एंटीना का क्या क्या रहेगा, ये आपको समझ में आ ही रहा है कि एंटीना से वो डिटेक्ट करेगा कि कहाँ क्या चल रहा है ना, और उसके अकॉर्डिंग अपनी गतिविधियाँ करेगा। एक तरीके से सेंसरी उसमें एंटीना का काम आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे माउथ पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना। ये भी अपने जैसा ही है, जैसे हमारा हेड है, अपनी पूरी मुंडी खोपड़ी है, उसी के अंदर अपना मुंह होता है, जबड़े, है ना, दांत वांत सब कुछ होता है। तो इसमें भी माउथ पार्ट्स आ जाएंगे। और किस टाइप के आएंगे, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के, ठीक है। बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट्स आएंगे किसमें, कॉकरोच में। ये भी एक फाइव स्टार क्वेश्चन बन गया, फाइव स्टार क्वेश्चन बन गया, ठीक है। अब जो ये माउथ पार्ट्स हैं, माउथ पार्ट्स हैं, इनमें एनसीईआरटी अच्छी खासी इंटरेस्टेड दिखती है और इनको अच्छे से दिया हुआ है। कौन से कौन से माउथ पार्ट है, देखो बिल्कुल अपने से रिलेट करना है, जैसे हम है वैसा ही कॉकरोच है, थोड़ी देर के लिए कॉकरोच बन जाओ। देखो हमारे अंदर अपर लिप होते हैं, देखो लिप होते हैं ना हमारे मुंह में, है ना, ऊपर वाला होंठ है, नीचे वाला होंठ है, नीचे वाला जबड़ा है, ऊपर वाला जबड़ा है हमारे अंदर भी है, और टंग जीभ भी है, बिल्कुल अपने जैसा है। अपर लिप को यहाँ क्या बोल दिया जाएगा, लेब्रम बोल दिया जाएगा। लोअर लिप को क्या बोल दिया जाएगा, लेबियम बोल दिया जाएगा। और मैंडिबल यानी लोअर जो, मैक्सिला यानी अपर जो, और यहां पे टंग यानी जीभ को क्या बोल दिया जाता है, हाइपोफेरिंक्स कॉकरोच के अंदर बोल दिया जाता है। और ये डायग्राम में भी वही चीजें दी गई हैं, देखो लेब्रम, लेबियम, मैंडिबल, मैक्सिला, ठीक है। लेब्रम, ये लेब्रम है, ये लेबियम है, और ये मैंडिबल, और ये मैक्सिला, बिल्कुल वही डायग्राम दिया हुआ है। और ये देखो हेड में हम बात कर रहे थे, हेड में क्या होंगी, आंखें होंगी, कंपाउंड आईज होगी, है ना। आगे भी आएंगी कि वो ओमाटीडिया वाला चीजें आगे आएंगी, उसकी टेंशन मत लो, ठीक है। अब हम हेड के बाद पढ़ने वाले हैं क्या, थोरेक्स हम पढ़ने वाले हैं। थोरेक्स, देखो थोरेक्स को कुछ ऐसे समझो, देखिए मान लो ये मैं कॉकरोच बना देता हूं, एक रफ डायग्राम, ये मैंने कॉकरोच बना दिया, ठीक है। ये हम कॉकरोच का हेड बना देते हैं, कॉकरोच का हेड बना देते हैं, ठीक है। और यहां तक ये थोरेक्स रीजन है, यहां तक ये थोरेक्स रीजन है, और ये क्या है, अब्डोमिनल रीजन है, ये अब्डोमिनल रीजन, और ये क्या है, हेड है जो हम पढ़ चुके हैं, और ये क्या है, थोरेक्स रीजन है। अब थोरेक्स रीजन को क्या करो, तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, ठीक है। मैं ग्रीन से ही कर देता हूं कि ये भाई ग्रीन वाला अपना क्या है, थोरेक्स रीजन है, पूरा थोरेक्स रीजन है। तो इसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, तीन पार्ट में ये हो जाएगा अपना प्रोथोरेक्स, ये हो जाएगा प्रोथोरेक्स जो आगे की तरफ है, ये हो जाएगा मीजोथोरेक्स, मीजो मतलब बीच में है, और ये हो जाएगा मेटाथोरेक्स, मेटा मतलब जो पीछे है। तो थोरेक्स के हमने तीन रीजन यहां पे डिवाइड कर दिए, देखिए आप, थोरेक्स के हमने तीन रीजन डिवाइड कर दिए, प्रोथोरेक्स यानी आगे वाला थोरेक्स, मीजो, मीजो यानी बीच में है, मेटा मतलब जो पीछे की तरफ है, ठीक है। अब यहां काम की बातें आएंगी, क्वेश्चन कैसे बनेंगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखो प्रोथोरेक्स में भी टांगे, लेग्स कितनी होंगी, दो होंगी, है ना। दो तो कॉमन सेंस की बात है यार, इधर टांग होगी तो इधर भी होगी, है ना, एक साइड से तो चलेगा नहीं, इधर होगी इधर भी होगी, इधर होगी इधर भी होगी। तो लेग्स इसमें दो होंगी, मीजो में भी दो टांगे होंगी और मेटाथोरेक्स में भी दो टांगे होंगी। तो टांगे तो वही सब में दो दो हैं, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। अब आई पंखों वाली बात, विंग्स की बात आई। यहां पे एक फाइव स्टार क्वेश्चन बन जाएगा कि प्रोथोरेक्स के अंदर जो विंग्स हैं वो अब्सेंट हैं, मतलब प्रोथोरेक्स में पंख नहीं होते हैं, है ना। मीजोथोरेक्स में पंख होते हैं, विंग होते हैं, और मेटाथोरेक्स में भी विंग होते हैं। अब जाहिर सी बात है, मीजो, मीजो मेटा के कंपैरिजन में आगे की साइड है, आगे मतलब फोर, फोर विंग, है ना, फोर विंग। हाइंड मतलब पीछे, अब मेटाथोरेक्स पीछे की साइड है तो इसके पंखों को हम बोल देंगे हाइंड विंग बोल देंगे, ठीक है। तो यहां पे मीजोथोरेक्स में फोर विंग प्रेजेंट है, मेटाथोरेक्स में हाइंड विंग प्रेजेंट है। अब आपको पूछना चाहिए इनका फंक्शन क्या होता है, फंक्शन क्या होता है। देखो जो काम के है ना, जो काम के जो उड़ने में काम आएंगे वो है हाइंड विंग पीछे वाले, हाइंड विंग पीछे वाले, यूज्ड इन फ्लाइट। देखो यहां समझ रहे हो ना आप, ये फोर विंग्स हैं, ये हाइंड विंग्स है। फोर विंग कहां होंगे, मीजोथोरेक्स में, हाइंड विंग होंगे मेटाथोरेक्स में, पीछे की साइड है, ठीक है। तो उड़ने के जो काम आएंगे वो होंगे हाइंड विंग्स होंगे, है ना। तो ये किस काम आएंगे, बेसिकली ये हाइंड विंग्स को प्रोटेक्ट करेंगे, उनको कवर करेंगे, है ना, कि ये उड़ने के काम आ रहे हैं, मतलब बहुत जरूरी है, तो बहुत जरूरी है, तो इनको कवर करना भी बहुत जरूरी है, तो इनको, है ना, आगे वाले जो हैं वो इनको कवर कर लेंगे, ठीक है। अब यहां पे ये हम कर चुके हैं, ये मीजो में होंगे, ये मेटाथोरेक्स में होंगे। और क्या है, देखो ये उड़ने के काम आएंगे, मतलब ये बेचारे सेंसिटिव हैं, हल्के से हैं, हल्के फुल्के हैं, है ना, ट्रांसपेरेंट है, इनके आर पार देखा जा सकता है, मेम्ब्रेनस बिल्कुल पतले से हैं, और ये ओपेक डार्क हैं, लेदरी हैं, मतलब थोड़े टफ हैं, क्योंकि इनको कवरिंग करनी है, प्रोटेक्शन देनी है, ठीक है। नेक्स्ट हम थोरेक्स के बाद, थोरेक्स के बाद देखो यहां से समझते हैं, हम अपना हेड पढ़ चुके हैं, हम अपना क्या है थोरेक्स पढ़ चुके हैं। अब क्या बचा अपना, अबडोमिनल रीजन बचता है। अब हम अबडोमेन की तरफ क्या है अग्रसर हो रहे हैं, ठीक है, अबडोमन पढ़ने जा रहे हैं। अब अबडोमन में मेल की बात कर लो या फिर फीमेल की बात कर लो, दोनों में क्या होते हैं, दस सेगमेंट होते हैं। सेगमेंट कैसे, मान लो ये अबडोमिनल रीजन है ना, फिर से एक बार मान लो ये यहां तक थोरेक्स था अपना, ये हेड बना लेते हैं, ये अबडोमन है। अबडोमन में सेगमेंट की कैसे बात कर रहे हैं, एक कुछ इस तरीके से मान लो सेगमेंट है, दस सेगमेंट होते हैं। मेल की बात कर लो चाहे फीमेल की बात कर लो, दोनों में दस सेगमेंट प्रेजेंट होते हैं। और यहां पे कंफ्यूजन आएगी, अब बहुत अच्छी कंफ्यूजन है, एक होती है एनल सरसाई, एक होते हैं एनल स्टाइल, ठीक है। अबडोमन के अंदर क्या है, एनल सरसाई और एनल स्टाइल प्रेजेंट होते हैं। अब यहां पे कंफ्यूजन की बात क्या है, जो एनल सरसाई है वो मेल के अंदर भी है, वो फीमेल के अंदर भी है, और एनल स्टाइल है वो ओनली मेल के अंदर है, ओनली मेल के अंदर है।
ठीक है, अब इसको कैसे याद करें, कंफ्यूजन हो जाएगी। देखो जो स्टाइल है वो कौन मारते हैं, लड़कियां तो मारती नहीं है ना, हम लड़के ही क्या करते हैं, स्टाइल मारते हैं। तो जो स्टाइल मारते हैं यानी मेल के अंदर क्या होंगे, एनल स्टाइल आ जाएंगे। ठीक है, अब इनके फंक्शन की बात करें, एनल सरसाई और एनल स्टाइल के फंक्शन की बात करें तो यहाँ पे कॉमन सेंस का यूज करना। देखो जो एनल स्टाइल है वो सिर्फ मेल के पास है, सिर्फ मेल के पास है, मतलब सेंसरी ऑर्गन तो वो नहीं हो सकता। देखो ऐसा तो नहीं होगा ना कि सेंसरी ऑर्गन है वो मेल के पास है सिर्फ फीमेल के पास है, ऐसा तो नहीं होगा, है ना। तो एनल स्टाइल सिर्फ मेल के पास है तो जाहिर सी बात है वो मेटिंग यानी है ना उसमें रिप्रोडक्शन में अपने काम आते होंगे कि पॉपुलेशन मेटिंग में वो काम आते हैं। और एनल सरसाई मेल के पास भी है, फीमेल के पास भी है, मतलब कुछ ऐसा फंक्शन होगा जो दोनों के पास कॉमन होना चाहिए, मतलब ये सेंसरी ऑर्गन एक तरीके से सेंसरी ऑर्गन के लिए काम आते हैं। ठीक है, कॉमन सेंस की बात यहां पे हमने की। अब एक यहां पे चीज आती है ब्रूड पाउच और जेनाइटल पाउच, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे बनता है, देखो एक पहली बात तो बिल्कुल क्लियर कर लो, होगा कि इसमें सिर्फ फीमेल में, यहां से पता भी लग रहा होगा कि ब्रूड पाउच, ब्रूड मतलब एक तरीके से है ना अंडे वाली टेक्निक, थोड़ा सा वहां से रिलेट हो रहा है। तो अंडे कौन देता है, फीमेल ही देती है, तो फीमेल में ही ये पाया जाएगा। ठीक है, अब ये ब्रूड पाउच बनता कैसे है, देखिए seventh eighth ninth abdominal segment, हमने अभी अभी बात की थी कि अब्डोमेन में टोटल कितने सेगमेंट होते हैं, दस सेगमेंट होते हैं, मेल के अंदर भी फीमेल के अंदर भी। तो जो फीमेल के इस दस सेगमेंट में से कौन सा कौन सा सेवंथ एट्थ और नाइन्थ सेगमेंट है वो मिलके क्या बनाते हैं, ब्रूड पाउच बनाते हैं। और यहां पे एक सुपर हिट क्वेश्चन याद रखना, जो ये सेवेंथ सेगमेंट है इसकी शेप कैसी है, बोट शेप होता है। ये सुपर हिट क्वेश्चन यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते जा रहे हैं, आप ध्यान देते जाइए। ठीक है, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, देखो अब हम कुछ इस तरीके से पढ़ेंगे कॉकरोच का। जैसे हमारे अंदर होता है ना, हमारे अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम है, हमारे अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम है, हमारे अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम है, तो कुछ इसी तरीके से हम कॉकरोच का भी पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले क्या है, हम कॉकरोच का डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं। देखो कैसे चलेगा डाइजेस्टिव सिस्टम कॉकरोच का। सबसे पहले आया माउथ आया, फिर आया फेरिंग्स आया, फिर ईसोफेगस आया। देखो यहां तक तो बिल्कुल ह्यूमंस की तरह चल रहा है, पहले माउथ, फिर फेरिंग्स, फिर ईसोफेगस। फिर ह्यूमन में क्या आता है, ईसोफेगस के बाद क्या आता है, ह्यूमंस में स्टमक आता है। तो बस स्टमक को रिप्लेस कर देना है क्रॉप से, है ना। फंक्शन वही है, हमारा स्टमक क्या करता है, फूड की स्टोरेज करता है, क्रॉप भी क्या करता है, फूड की स्टोरेज करता है। नेक्स्ट यहां पे, यहां पे आगे डिफरेंस आ जाते हैं थोड़े, है ना, ह्यूमन से डिफरेंस आ जाते हैं। क्रॉप के बाद क्या आएगा, गिजार्ड आएगा। गिजार्ड क्या करता है, चबाने का, खाने को काटने का, ग्राइंडिंग का काम करता है। ठीक है, अब गिजार्ड के बाद आएंगी मीजेंटेरोन, ये मैं बाद में बताऊंगा, टेंशन मत लो। फिर उसके बाद आएगी मीजेंटेरोन, फिर इलियम, फिर कोलोन, फिर रेक्टम, और ये खत्म हो गया। ठीक है, अब यहां पे ध्यान दीजिए, आप एक बात पे ध्यान दीजिए, जो माउथ से लेके गिजार्ड तक का पोर्शन बना, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन बना, इसको हम बोल देते हैं फोरगट, इसको हम बोल देते हैं फोरगट। फोर मतलब आगे वाली साइड, हाइंड मतलब पीछे वाली साइड, मिड मतलब बीच में जो आया, तो ये तो हो गया फोरगट। और जो मिजेंटेरोन है इसको हम बोल देते हैं मिडगट बोल देते हैं। मिडगट को थोड़ा यहां से दिखा देते हैं, ये मिजेंटेरोन हो गई अपनी, ये मिडगट हो गई, ठीक है। और ये इलियम, कोलोन, रेक्टम, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है, ये हो गया अपना हाइंड गट हो गया, समझ रहे हो। ये फोरगट हो गया गिजार्ड तक, फिर ये मिडगट हो गया मतलब बीच वाला, और ये हो गया हाइंड गट हो गया मतलब पीछे वाला गट, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब देखिए मजे की बात क्या है, ऐसे याद रखना, थोड़ी ट्रिक लगा लेना कि फोरगट और मिडगट इनके जंक्शन पे कुछ चीज प्रेजेंट होती है, है ना। और दूसरी चीज मिडगट और हाइंडगट इनके जंक्शन पे भी कुछ चीज प्रेजेंट होती है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो फोरगट, मिडगट इनके जंक्शन पे क्या प्रेजेंट होंगे, हेपेटिक सीकी प्रेजेंट होते हैं, जिनकी संख्या कितनी होती है, छह से लेकर आठ तक इनकी संख्या होती है, फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे है। अब देखो यहां पे वर्ड आ रहा है हेपेटिक। हेपेटिक वर्ड किसके रिलेटेड होता है, लीवर के रिलेटेड होता है। तो यानी जाहिर सी बात है लीवर यानी उसका लेना देना किसके साथ होगा, डाइजेशन के साथ होगा, है ना, एक्सक्रीशन के साथ तो नहीं होगा। और ये मिडगट और ये हाइंडगट इनके जंक्शन पे क्या प्रेजेंट है, माल्फीजियन ट्यूब्यूल। देखो माल्फीजियन ट्यूब्यूल ये वर्ड कहीं भी आ जाए मतलब उसका लेना देना एक्सक्रीशन के साथ है। तो हेपेटिक सीकी डाइजेशन के रिलेटेड है, माल्फीजियन ट्यूब्यूल किसके रिलेटेड है, एक्सक्रीशन के रिलेटेड है, और इनकी संख्या सौ से डेढ़ सौ होती है। यहां पे बहुत सारे क्वेश्चन बन गए हैं, आप ध्यान नहीं दे रहे हैं शायद। देखो हेपेटिक सीकी कहां प्रेजेंट है, पहला क्वेश्चन फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे, इनकी संख्या छह से आठ होती है, फंक्शन क्या होता है, डाइजेशन। ये खत्म हो गया हेपेटिक सीकी। माल्फीजियन ट्यूब्यूल कहां प्रेजेंट है, मिडगट और हाइंडगट के जंक्शन पे, इनकी संख्या सौ से डेढ़ सौ होती है, फंक्शन क्या है, एक्सक्रीशन। सारे क्वेश्चन इसके खत्म हो गए और एनसीईआरटी में सब दिया हुआ है। ये बातें जो मैंने आपको बताई वही बातें यहां पे लिखी गई है कि क्रॉप जो है वो क्या है, फूड स्टोरेज में काम आता है, और गिजार्ड जो है वो ग्राइंडिंग ऑफ फूड पार्टिकल, है ना। और ग्राइंडिंग कैसे करेगा, मैंने आपको बोला था कि इसमें दांत होते हैं। देखो हम ग्राइंडिंग यानी हम खाने को चबाएंगे, किससे चबाएंगे, दांत से चबाएंगे, तो इसमें भी टीथ होते हैं, और कितने होते हैं, छह होते हैं, और वो काइटिनस, काइटिनस प्लेट के बने होते हैं, ठीक है। और गिजार्ड का ही दूसरा नाम क्या है, प्रोवेंट्रिकुलस। तो कंफ्यूज मत हो जाना, कहीं पे प्रोवेंट्रिकुलस लिखा आ जाए तो वो गिजार्ड का ही दूसरा नाम है, ठीक है। अब टीथ के लेयर की एक बार फिर से मैं आपको ये गिजार्ड का पूरा करवा देता हूं। देखो गिजार्ड को याद कैसे करना है, गिजार्ड वर्ड आते ही उसका दूसरा नाम है प्रोवेंट्रिकुलस, पहली बात।
ठीक है। दूसरी बात, गिजार्ड फंक्शन क्या करता है, ग्राइंडिंग, है ना, खाने को एक तरीके से ग्राइंड करता है, टुकड़ों में काटता है। अब ग्राइंड करता होगा तो जाहिर सी बात है उसके पास दांत रहे होंगे। कितने दांत रहे होंगे, छह दांत रहे होंगे, जो कैसे काइटेनस प्लेट से बने हैं, ठीक है। अब ये जो दांत हैं इनकी भी लेयर्स है, आउटर और इनर। आउटर कैसी मस्कुलर लेयर, इनर कैसी क्यूटिकल वाली, ठीक है। हेपेटिक सिक्की ये हम बात कर चुके हैं, छह से आठ होते हैं, कहाँ होते हैं ये बात कर ली, और ये डाइजेशन में काम आएंगे। मालफीजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीशन में काम होंगे, कहाँ होते हैं बात कर ली, कितने होते हैं बात कर चुके हैं, ठीक है। ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, इसी डायग्राम को मैंने कुछ इस तरीके से बना दिया था ताकि चीजें दिमाग में फिट हो जाएं, वही सारी बातें लिखी गई हैं, ठीक है। इसको देख लेना, देखो ये हेपेटिक सिक्की और ये जंक्शन पे यहाँ पे ये मालफीजियन ट्यूब्यूल, वही बातें हैं। नेक्स्ट हम जो बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं ब्लड वेस्कुलर सिस्टम। कॉकरोच का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम कैसा होता है। देखो हमारे अंदर, ह्यूमंस के अंदर क्या होता है, जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो अच्छे से पूरे तरीके से डेवलप होती हैं, है ना। आपने देखा होगा हमारे अंदर आर्टरीज का, वेन्स का पूरा एक नेटवर्क बिछा होता है, जिसको हम closed type blood vascular system बोलते हैं। जबकि कॉकरोच के अंदर क्या है, जो ब्लड वेसल्स हैं वो बहुत ही पुअरली डेवलप्ड हैं, पुअरली डेवलप्ड हैं, ठीक है। और इसीलिए, इसीलिए क्या है, इसमें जो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होता है वो कैसा होता है, ओपन टाइप होता है। इस चीज पे फाइव स्टार लगा लेना, ओपन टाइप। ओपन टाइप क्या है, मतलब बेसिकली आपको बताऊं, मान लो ये एक कैविटी है, कैविटी है और कैविटी को हम बोलते हैं सील बोलते हैं, और इस कैविटी में क्या है, ब्लड भरा हुआ है। कैविटी में क्या है, ब्लड भरा हुआ है, और यहीं पे उसके ऑर्गन्स हैं। मान लो ये कोई ऑर्गन है, ये कोई ऑर्गन है। ऑर्गन्स को क्या चाहिए, ब्लड चाहिए, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन है। तो ये ऑर्गन डायरेक्ट ऐसे इस कैविटी में पड़े हुए हैं और ब्लड से ऑक्सीजन उठा रहे हैं, ठीक है। तो सील, सील मतलब कैविटी, हीमो मतलब ब्लड भरा हुआ है, मतलब ऐसी कैविटी जिसमें ब्लड भरा हुआ है, हीमोसील इसमें होती है, और इसी को ओपन टाइप अब ब्लड वेस्कुलर सिस्टम अब बोलते हैं। अब बात करते हैं ये हीमोलिम्फ क्या है। हीमोलिम्फ क्या है, जो बॉडी कैविटी में भरा हुआ है, इस हीमोसील में जो भरा हुआ है उसको हीमोलिम्फ बोला जा रहा है। तो बेसिकली हीमोलिम्फ क्या है, कॉकरोच का ब्लड ही है, उसी को बोल रहे हैं हीमोलिम्फ, ठीक है। अब हीमोलिम्फ में क्या क्या है, देखो जैसे हमारे अंदर ह्यूमंस के अंदर क्या होता है, प्लाज्मा होती है, ठीक है भाई, इसमें भी प्लाज्मा है। और हमारे अंदर क्या है, ब्लड में सेल्स होती हैं। ब्लड में सेल्स यानी हीमोसाइट, हीमो यानी ब्लड, साइट मतलब सेल, है ना, साइटोलॉजी, साइटोलॉजी मतलब सेल की स्टडी, वहां से वर्ड आया, ठीक है। तो हमारे अंदर क्या होती है, आरबीसी होती है, जिसमें हीमोग्लोबिन है, जिसकी वजह से हमारा खून लाल दिखाई देता है, ठीक है। इनमें क्या है, आरबीसी, इनमें आरबीसी नहीं होती है, नहीं होती है, इसलिए इनका जो ब्लड है वो रेड कलर का नहीं होता है। कैसा होता है, कलरलेस होता है। कैसा होता है, कलरलेस इनका ब्लड दिखाई पड़ता है, ठीक है। अब कॉकरोच के दिल की बात की जा रही है, है ना, कॉकरोच भी तो आशिकियां लड़ाते होंगे तो उनमें दिल भी पाया जाता है, पर दिल थोड़ा सा है ना अजीब तरीके का होता है, कुछ इस तरीके का। देखो ये ट्यूब आपको दिखाई दे रही है, ये ये इलोंगेटेड, इलोंगेटेड ये वाली ट्यूब, ये वाला इसका हार्ट है, है ना। यहाँ पे लिखा भी गया है कि इलोंगेटेड, इलोंगेटेड मतलब ऐसी लंबी लंबी है, मस्कुलर ट्यूब है। देखो हार्ट हमेशा मस्कुलर होता है, हमारा भी हार्ट क्या है, मस्कुलर है, मसल्स हैं, है ना, जो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, तो इसका भी क्या है बेचारे का मस्कुलर ट्यूब है, मस्कुलर हार्ट है, ठीक है। और कैसे है पोजीशन की बात की गई है, mid dorsal line of thorax and abdomen, ठीक है। देखो यहाँ पे तो कॉकरोच का मान लो ये हेड आ जाएगा, और ये क्या है मिड, मिड यानी बीच में, डोर्सल यानी ऊपर वाली साइड, मिड डोर्सल लाइन पे थोरेक्स में भी अबडोमन में भी, मान लो यहाँ तक थोरेक्स रीजन है, ये अबडोमन रीजन है, तो थोरेक्स में भी अबडोमन में भी कुछ इस तरीके से पोजीशन बताई गई है, ठीक है। और क्या है हार्ट क्या है, थर्टीन चैम्बर्स में, तेरह चैम्बर्स में, हाईलाइट करते हैं इस बात को, फाइव स्टार है, तेरह चैम्बर्स में क्या है डिफरेंशिएटेड है। तेरह चैम्बर्स मतलब देखो मान लो, मान लो ये एक चैम्बर हो गया, दो चैम्बर, तीन चैम्बर, चार चैम्बर, पांच चैम्बर, छह चैम्बर, इस तरीके से कुछ इस तरीके से है ना यहाँ पे डिफरेंशिएटेड है, तेरह चैम्बर्स उसमें बने हुए हैं। और यहाँ पे बात लिखी गई है कि साइड में क्या है, आइदर साइड ओस्टिया है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा ना रफ डायग्राम से दिखा देता हूँ। मान लो यहाँ पे ओस्टिया बने हुए हैं, देखो ओस्टिया जहां भी वर्ड आ जाए, ओस्टिया जहां भी वर्ड आ जाए, ओस्टिया का मतलब होता है पोर, हमने स्पंज में भी देखा है, तो पोर है मतलब यहां से क्या है, जो ब्लड है उसके आने जाने का काम होगा, है ना, साइड में होगा, ठीक है। और क्या है यहाँ पे एक डायग्राम में देखना, ये एलरी मसल भी दी गई है, ये कुछ दिखाई दे रही है ना, ये एलरी मसल ये भी दी गई है, इसको भी थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। तो ये था कॉकरोच का हार्ट, हमने उसका दिल भी देख लिया। अब हम बात करने वाले हैं कॉकरोच के रेस्पिरेटरी सिस्टम की। देखो कॉकरोच के रेस्पिरेटरी सिस्टम में तीन चीजें आएंगी, बहुत अच्छी बहुत बेहतरीन ट्रिक आपको बताऊंगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। देखो कॉकरोच के रेस्पिरेटरी सिस्टम में तीन चीजें आएंगी, तीन चीजों से डील करना है। एक है ट्रेकिया, एक है स्पाइरेकल्स और एक होते हैं ट्रेकियोल्स। ये तीन चीजें समझ गए तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। देखो मान लो ये कॉकरोच की बॉडी है, अरे ये क्या हो गया, इसको हम करते हैं येलो कलर पे और यहां से उठाते हैं ये ब्लू कलर, ओके। मान लो ये है कॉकरोच की बॉडी है। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम मतलब इसको सांस लेना है, मतलब ये बाहर एनवायरनमेंट में, बाहर एनवायरनमेंट में जो हवा है उसको अंदर पहुंचाना है। तो उसको अंदर पहुंचाने के लिए कॉकरोच के पास क्या होते हैं, स्पाइरेकल्स होते हैं, स्पाइरेकल्स होते हैं। ये है स्पाइरेकल्स, मान लो उसके बिल्कुल बाहर वाली साइड लगे हुए हैं स्पाइरेकल्स है। तो इन स्पाइरेकल्स के थ्रू क्या है, हवा अंदर जाएगी, स्पाइरेकल्स के थ्रू हवा अंदर जाएगी। मतलब एक तरीके से जो स्पाइरेकल्स हैं वो नाक, हमारा जो नाक काम करती है, नाक का काम कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पे बातों को समझना और ये ट्रिक हमेशा याद रखना। देखो ये वही चीजें हैं, ये है स्पाइरेकल, है ना, जो बिल्कुल बॉडी के बाहर था कि स्पाइरेकल है जहां से हवा एंट्री लेगी यहां से, ठीक है। देखो सिंपल सा काम करना है, मैंने क्या बोला, यहां पे तीन चीजें आएंगी सिर्फ रेस्पिरेटरी सिस्टम में, एक स्पाइरेकल, एक ट्रेकिया, एक ट्रेकियोल्स। देखो सिंपल सी ट्रिक बता रहा हूं आपको, स्पाइरेकल को रिप्लेस कर दो हमारी ह्यूमंस की नाक से, नोस्ट्रिल, नोज, ठीक है।
ट्रेकिया को ट्रेकिया ही रहने दो, हमारे अंदर भी ट्रेकिया होती है, पाइप होती है जहां से गैस जाती है, ठीक है। ट्रेकियोल्स को रिप्लेस कर दो एल्वियोलाई से, अल्वियोलाई से। ये आपकी बहुत बढ़िया ट्रिक बन चुकी है। देखो अब आपसे पूछ लिया जाए कॉकरोच के अंदर जो सांस कहां से आएगी, तो वो स्पाइरेकल यानी नाक से सांस लेते हैं हम, सिंपल सी बात है। क्वेश्चन आ जाए ट्यूब कौन सी होगी जहां से कंडक्ट होगी, ये ट्रेकिया होगी, सिंपल सी बात है। अब आपके सामने क्वेश्चन आ जाए कि गैसियस एक्सचेंज कहां होगा, तो हमारे अंदर ह्यूमंस के अंदर गैसियस एक्सचेंज कहां होता है, एल्वियोलाई पे होता है। तो एल्वियोलाई के यहाँ पे कंपेरेटिव हमने क्या लिखा है, ट्रेकियोल्स लिखा है। सारे क्वेश्चन हो गए, सारे क्वेश्चन हो गए, ठीक है। भाई यहाँ पे एक बात याद रखना, जो स्पाइरिकल हमने बनाए हैं ना, ये स्पाइरिकल बनाए हैं, ये कितने होते हैं, दस पेयर होते हैं। दस पेयर यानी टोटल कितने हो गए, बीस हो गए। दस पेयर यानी टोटल कितने हो गए, बीस हो गए, है ना। मान लो दस इस साइड है, कॉमन सेंस की बात है, दस इस साइड होंगे, दस इस साइड होंगे, इसलिए इसको पेयर में लिखा जाता है, ठीक है। गैसियस एक्सचेंज की बात की गई है, ट्रेकियोल्स पे क्या है, गैसियस एक्सचेंज की बात की गई है, वही सारी चीजें, ठीक है। कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम की तरफ, एक्सक्रीशन की तरफ। हम ऑलरेडी पहले डाइजेस्टिव सिस्टम में ही बात कर चुके हैं कि एक्सक्रीशन किसके थ्रू होता है, माल्फीजियन ट्यूब्यूल, जो मिड गट और हाइंड गट के जंक्शन पे थे, जिनकी संख्या थी सौ से डेढ़ सौ जिनकी संख्या थी, ठीक है। कॉकरोच इंसेक्ट है तो जाहिर सी बात है यूरिक एसिड ही एक्सक्रीट करता होगा, कॉमन सेंस की बात है, और यूरिक एसिड करता है तो यूरिकोटेलिक वो हो जाएगा, ठीक है। और यहां पे एक बात एनसीईआरटी में लिखी गई है, देखो नॉर्मल क्वेश्चन आया कि एक्सक्रीशन कौन करता है, भाई माल्फीजियन ट्यूब्यूल करते हैं, बहुत अच्छी बात है। पर कॉकरोच के अंदर माल्फीजियन ट्यूब्यूल के अलावा भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो एक्सक्रीशन में मदद करती हैं। कौन सी कौन सी चीजें हैं, जैसे कि फैट बॉडी नंबर एक फैट बॉडी, नंबर दो नेफ्रोसाइट, नंबर तीन यूरिकोज ग्लैंड। और ये बात एनसीईआरटी में लिखी गई है। मैंने क्या बोला, एक्सक्रीशन कॉकरोच में कौन करेगा, माल्फीजियन ट्यूब्यूल, बहुत अच्छी बात है। पर माल्फीजियन ट्यूब्यूल के अलावा भी कुछ ऐसी स्ट्रक्चर्स हैं जो एक्सक्रीशन में मदद करती हैं, जैसे कि fat bodies, nephrocyte, uricose gland. और कॉकरोच क्या है, यूरिकोटेलिक होता है, यानी यूरिक एसिड को एक्सक्रीट करता है। ये पॉइंट भी अपना हो चुका है। नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं कॉकरोच के नर्वस सिस्टम के बारे में, कॉकरोच के नर्वस सिस्टम के बारे में, ठीक है। देखो कॉकरोच क्या है, कॉकरोच का नर्वस सिस्टम किससे बना है, गैंग्लिया से बना है। गैंग्लिया जो है आपस में फ्यूज हो गई है, उससे बना हुआ है। अब ये गैंग्लिया की, गैंग्लिया की संख्या क्या है, गैंग्लिया की संख्या तीन और छह, यानी टोटल कितनी हो गई, नौ हो गई। अब नौ में से तीन कहां प्रेजेंट है, थोरेक्स में प्रेजेंट है, और छह कहां पे, एब्डोमेन में। फिर से वही एक सिंपल सा है ना, इस तरीके से मान लो ये कॉकरोच है, अच्छा सा कॉकरोच बनाते हैं। ये कॉकरोच है, ये कॉकरोच का हेड है, ठीक है। अब तीन कहाँ है, मान लो ये थोरेक्स रीजन है, ये अब्डोमिनल रीजन है, तो तीन गैंग्लिया किसमें, थोरेक्स रीजन में है, छह किसमें है, अब्डोमिनल रीजन में है, ठीक है। और head holds a bit of nervous system, ये एनसीईआरटी की लाइन बताने जा रहा हूं आपको। Head holds a bit of nervous system while the rest is situated along the ventral part belly side of the body. इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, देखो कॉकरोच का जो नर्वस सिस्टम है ना वो हेड के पास तो है ना थोड़ा बहुत ही होता है, हेड के पास थोड़ा बहुत ही होता है, बाकी मैक्सिमम कहाँ है, इस बॉडी के वेंट्रल। देखो ये मान लो डोर्सल साइड है, ये वेंट्रल साइड है, तो बॉडी के वेंट्रल साइड पे बेली साइड, बेली यानी पेट वाली साइड पे प्रेजेंट है मैक्सिमम। हेड के पास तो बिल्कुल थोड़ा सा है। इसीलिए क्या है, अगर आप हेड, ये क्या है कॉकरोच का सिर कलम कर दोगे, इसका सिर काट भी दोगे तो क्या है ये कई दिन तक जिंदा रह पाएगा। क्यों? क्योंकि इसका मैक्सिमम नर्वस सिस्टम यहां पे है, बॉडी के पास है, हेड के पास नहीं है। हमारा क्या है, हमारी खोपड़ी में, भेजे में है सारा का सारा ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इसीलिए ये लाइन एनसीईआरटी में लिखते हैं कि can live up to a week, मतलब एक हफ्ते तक जिंदा रह सकता है उसका सर अगर काट भी दिया जाए तो, ठीक है। ब्रेन को कौन रिप्रेजेंट करता है, देखो ये जो नो गैंग्लिया है ना, नो, ये नाइन जो गैंग्लिया है इन्हीं में से एक गैंग्लिया है क्या, सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन। नाम से ही पता लग रहा है सुप्रा मतलब, सुप्रा मतलब ऊपर है, किसके, इसोफेजियल यानी इसोफेगस के ऊपर वाला जो गैंग्लिया होगा वो किसको रिप्रेजेंट करता है, ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है। जो किसको नर्व, जो किसको नर्व सप्लाई करता है, एंटीना को और कंपाउंड आइज को। अब एक और एनसीईआरटी का बहुत प्यारा क्वेश्चन है एनसीईआरटी का कि कॉकरोच के अंदर कौन से कौन से सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं। कॉमन सेंस की बातें हैं, कॉमन सेंस की बातें हैं। देखो एंटीना, एंटीना तो सेंसरी ऑर्गन ही हो गए ना, एंटीना तो उसी में काम आते हैं कि क्या है डिटेक्शन में। एनल सरसाई हम बात कर चुके हैं। देखो एक थे एनल स्टाइल, स्टाइल किसमें थे, मेल में थे जो रिप्रोडक्शन में काम आते हैं, और सरसाई मेल में भी थे फीमेल में भी थे जो सेंसरी ऑर्गन होते हैं, हमने बात की थी। आंखें तो सेंसरी ऑर्गन ही होती है, हमारे अंदर भी वैसा है। वो क्या है, maxillary palp and labial palp, है ना। लेबियम क्या था अपना, लेबियम क्या था, लेब्रम लेबियम, है ना, जो अपने लिप्स थे। और मैक्सिलरी ये क्या था, मैक्सिला, मैंडिबल, ये हमने क्या किए थे, जो किए थे, तो वहां पे ये प्रेजेंट होते हैं। अब हम कॉकरोच की आई पढ़ने वाले हैं। देखो यहां पे जो हमने आई की ये वाली हम, ये हम पढ़ने वाले हैं कंपाउंड आईज, ठीक है। देखो यहां पे मैं थोड़ा सा आपको डायग्राम से बेसिक एक रफ डायग्राम बताऊंगा और उसी से आपको सारी चीजें याद हो जाएंगी। मान लो ये कॉकरोच की एक आंख है और ये दूसरी आंख है, ठीक है, ये कॉकरोच की दोनों आंखें हैं। अब कॉकरोच की आईज में क्या होता है, हेक्सागोनल कुछ इस तरीके से बना देता हूं, थोड़ा सा रफ डायग्राम है, समझ जाना। जैसे स्पाइडरमैन की आंख में देखा ना आपने, कुछ हेक्सागोनल ऐसे अब हेक्सागोन पूरे तो नहीं बना पाऊंगा जल्दी जल्दी में, कुछ इस तरीके से बने हुए हैं। ये हेक्सागोन है, सर्कल आप अज्यूम करना ये हेक्सागोन है, कुछ इस तरीके से बहुत सारे, और बहुत सारे भी कितने, एक आंख के पास कितने, 2000, 2000 हेक्सागन है एक आंख के पास, इसके पास 2000, इसके पास 2000, और इनको क्या बोला जाता है, ओमाटिडिया बोला जाता है, इनको ओमाटिडिया बोला जाता है, ठीक है। अब देखो होगा क्या, होगा क्या, ये ओमाटिडिया है, ये मान लो एक ओमाटिडिया है, ये अपनी इमेज बनाएगा, ये अपनी इमेज बनाएगा, ये अपनी, ये अपनी, ये अपनी, अपनी, ये अपनी इमेज बनाएगा, ये इतनी सारी इमेज बन जाएंगी। तो इस तरीके का जो पैटर्न बन जाएगा, इत-, इतनी सारी इमेज, उसको क्या बोलते हैं, मोज़ेक पैटर्न बोलते हैं। आपने देखा भी होगा मोज़ेक पैटर्न, मतलब ऐसे इस तरीके का, है ना, समझ गए हो आप, है ना। तो सारी चीजें अपनी यहाँ पे याद हो गई कि भाई कंपाउंड आइज के बाद क्या होते हैं, हर एक आंख के पास 2000 ओमाटिडिया होते हैं। अब 2000 है तो वहां पे बहुत सारी सेवरल इमेज, बहुत सारी इमेज बन जाएंगी और उसको है ना पैटर्न क्या बन जाएगा, मोज़ेक पैटर्न बन जाएगा। इसीलिए कॉकरोच में मोज़ेक विजन होता है, ये अपने को अब पता चल गया। More sensitivity but less resolution, इस टाइप का विजन बन जाएगा, ये एनसीईआरटी की लाइन लिखती है, ठीक है। कॉमन ड्यूरिंग नाइट, नॉक्टर्नल से तो पता ही लग गया कि भाई दिन में देख सकता है कि रात को, है ना, रात वाला ही सीन बन गया। अब हम रिप्रोडक्शन की तरफ आ रहे हैं और ये हम सबसे पहले करेंगे male reproductive system. Male reproductive system, पहले इसका फ्लो समझ लो, पहले फ्लो समझ लो कैसे फ्लो जाएगा। सबसे पहले टेस्टिस, टेस्टिस के बाद आएंगी वास डिफरेंस, फिर आएंगे सेमिनल वेसिकल, फिर इजैकुलेटरी डक्ट, फिर मेल गोनोपोर। एक तरीके से ये स्पर्म का फ्लो है कि स्पर्म कहां बनेगा, फिर कैसे कैसे कहां तक कैसे आएगा। टेस्टिस, फिर वास डिफरेंस, फिर सेमाइनल वेसिकल, फिर इजैकुलेटरी डक्ट और फिर मेल गोनोफोर। और यहां पे एक बेहतरीन क्वेश्चन बनेगा कि जो टेस्टिस है वो कहां पे प्रेजेंट होती है, वो fourth to sixth abdominal segment में टेस्टिस प्रेजेंट होती है। यहां पे बहुत बढ़िया बात हो गई, है ना। ये वही चीजें हैं जो यहां पे लिखी गई हैं और जो बाकी की चीजें हैं वो यहां पे आ जाएगी, ठीक है। यहां पे क्या आ जाएगी, फेलोमियर और मेल गोनेपोफाइसिस। ये होता क्या है, देखो एक्सटर्नल जेनिटेलिया, जैसे हमारे अंदर भी तो होते हैं male external genitalia, female external genitalia, इसमें भी ऐसे ही है कि, अ, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कॉकरोच का एक्सटर्नल जेनिटेलिया मेल के अंदर क्या है, फेलोमियर है। फेलोमियर का ही दूसरा नाम मेल गोनेपोफाइसिस, ठीक है। कैसी है, काइटिनस स्ट्रक्चर है और एसिमेट्रिकल है, एसिमेट्रिकल काइटिनस स्ट्रक्चर है क्या, फेलोमियर, ठीक है। और ये मेल गोनोफोर को सराउंड करती है, सराउंड्स मेल गोनोफोर, मतलब क्या है कि इसके आसपास पाई जाएगी, मेल गोनोफोर के, अ, अ, सराउंडिंग में ये पाई जाएगी। नेक्स्ट हम मशरूम ग्लैंड्स की बात कर रहे हैं। मशरूम ग्लैंड्स पहला क्वेश्चन बनेगा कहां प्रेजेंट होते हैं, तो, अ, sixth to seventh abdominal segment. देखो सेगमेंट टोटल कितने होते हैं, 10 होते हैं। अब 10 में क्या है, अ, 6 से 7वें सेगमेंट में कहां मशरूम ग्लैंड पाए जाएंगे। और टेस्टिस कहां पाई जा रही थी, टेस्टिस चार से छह सेगमेंट में, एब्डोमिनल सेगमेंट में पाई जा रही थी, ठीक है। और क्या है, function as accessory reproductive gland, ये इसका फंक्शन है। देखो ये छोटे छोटे क्वेश्चन जो बन रहे हैं ना, इनको याद रखना, जो ये एक्सटर्नल जेनिटेलिया, ठीक है, सराउंड्स मेल गोनोफोर, और क्या है ये एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड कौन सा होगा मेल कॉकरोच में, तो मशरूम ग्लैंड्स होंगे, ठीक है। अब ये थोड़ा फ्लो पकड़ना, देखो जो स्पर्म है वो जहां पे ये हमने फ्लो किया था कि टेस्टिस में स्पर्म बनेगा, फिर ये वास डिफरेंस एक पाइपलाइन है, फिर सेमाइनल वेसिकल में आके स्टोर हो जाएगा, है ना। यही बात है, ये फ्लो लिखा गया है कि स्पर्म टेस्टिस में बना, फिर वास डिफरेंस से कहां आया, सेमाइनल वेसिकल पे आया और वहां पे स्टोर हो गया, ठीक है। यहां पे जो स्पर्म है इसको आपस में चिपका दिया जाएगा, ग्लू, ग्लू लगा दिया जाएगा, इसको आपस में चिपका दिया जाएगा और किसमें बंडल्स बना दिए जाएंगे कि स्पर्म को चिपका चिपका के बंडल्स बना दिए जाएंगे और उन स्पर्म के बंडल्स को क्या बोला जाएगा, स्पर्मेटोफोर बोला जाएगा, है ना, स्पर्मेटोफोर। अब, अब जब कॉपुलेशन होगी, है ना, जब रिप्रोडक्शन होगी, कॉपुलेशन होगी, तो डिस्चार्ज जो होगा वो क्या होगा, इन, इन स्पर्म के बंडल जो बने हैं, स्पर्मेटोफोर जो बने हैं, इनका डिस्चार्ज होगा ड्यूरिंग कॉपुलेशन। अब देखो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बाद हम बात करने वाले हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। जैसे ह्यूमन फीमेल्स के पास ओवरी है, इनके पास भी ओवरी है, ह्यूमन फीमेल्स के पास दो ओवरी है, इनके पास भी दो ओवरीज है, ठीक है। बट यहाँ पे ओवरीज कैसे हैं, कुछ इस तरीके से प्रेजेंट है। पहले कौन से सेगमेंट में प्रेजेंट है वो हम बात कर लेते हैं। देखो जैसे हमने टेस्टिस की बात की थी, कॉकरोच में टेस्टिस कहां से कहां तक, फोर्थ से सिक्स्थ सेगमेंट में क्या थी, टेस्टिस थी। जबकि ओवरीज की बात करें तो वो सेकंड से सिक्स्थ सेगमेंट में ओवरीज प्रेजेंट है। कैसे प्रेजेंट है, कुछ इस तरीके से। देखो ये ओवरीज है येलो कलर की जो दिखाई दे रही हैं, तो यहाँ पे आपको ये दिख रहे होंगे ट्यूब्यूल्स बनने, मान लो ये एक ट्यूब्यूल है, ये एक ट्यूब्यूल है, ये एक ट्यूब्यूल है, ये एक ट्यूब्यूल है, ठीक है। तो हर ओवरी के पास ये एक ओवरी है, इसके पास भी आठ ट्यूब्यूल हैं, इसके पास भी कितने, आठ ट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं। तो हर ओवरी के पास ओवेरियन ट्यूब्यूल है। अब ये ओवरी कहां खुलेगी, ये देखो ये ओवरी यहां से मतलब ओपन, जो इसका ओपन होने का एरिया है वो ये है, इसको हम ओविडक्ट बोलते हैं, इसको ओविडक्ट बोलते हैं। यहां से भी ओविडक्ट है। अब ये ओविडक्ट कहां जाएगा, जेनाइटल चैम्बर में। जेनाइटल चैम्बर आप याद करो हमने किया था कि फीमेल के अंदर seventh, eighth plus ninth, female के अंदर ये सेगमेंट मिलके क्या बनाते हैं, जेनाइटल चैम्बर बनाते हैं। और सेवेंथ कैसा था, बोट शेप था, ये हम बात कर चुके हैं, ठीक है। अब होगा क्या, अब यहाँ पे अपने को क्या कराना है, मेल गैमीट और फीमेल गैमीट को मिलवाना है, मेल गैमीट और फीमेल गैमीट को बनवाना है, मिलवाना है, बनवाना नहीं, मिलवाना, बन तो चुके हैं, ठीक है। अब देखो हमने बात की थी जो मेल गैमीट है ना, स्पर्म था जो, स्पर्म था जो वो कहाँ पे ग्लू यानी चिपक के किस में आ गया था, बंडल्स में आ गया था, जिसमें स्पर्मेटोफोर बोला था। और फीमेल की तरफ से क्या आएगा, एग आएगा, ठीक है। तो ये है स्पर्म और ये आ गया फीमेल का एग आ गया, और इन दोनों में क्या हो जाएगी, स्पर्म और एग में क्या हो जाएगी, ओवम में क्या हो जाएगी, फर्टिलाइजेशन हो जाएगी। तो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन जाएगा, फर्टिलाइज्ड एग बन जाएंगे, ठीक है। स्पर्म, मेल गैमीट और फीमेल गैमीट मिलने के बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन जाएंगे, फर्टिलाइज्ड एग बन जाएंगे। अब ये फर्टिलाइज्ड एग जो है इनको कैप्सूल में एक तरीके से, है ना, एक तरीके से इनके भी बंडल से बना दिए जाएंगे कैप्सूल में। क्या है, उस बंडल्स को क्या बोलेंगे, ऊथिका। ऊथिका बेसिकली है क्या, एक बार मेरी बात पे ध्यान दो, ऊथिका क्या है, जिसमें फर्टिलाइज्ड एग्स हैं। ऊथिका क्या है, जिसमें फर्टिलाइज्ड एग्स हैं। कितने फर्टिलाइज्ड एग हैं, एक ऊथिका के पास, एक ऊथिका के पास कितने, 14 टू 16, 14 से 16 क्या है, फर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं, ठीक है। और एवरेज फीमेल जो है वो कितने ऊथिका प्रोड्यूस करती है, 9 से 10, है ना। पूरी कहानी को समझो, जो एवरेज फीमेल है वो कितने ऊथिका प्रोड्यूस करेगी, 9 से 10, और एक ऊथिका के पास कितने, इतने एग्स होते हैं, तो 9 से 10 ऊथिका के पास कितने सारे एग्स हो जाएंगे, मल्टीप्लाई करके हिसाब लगा दो, ठीक है। अब ये ऊथिका बन गया, इसको वो सूटेबल सरफेस में क्या है, एक तरीके से चिपका देंगे। अब वो जब भी, है ना, मैच्योर हो जाएगा तो वहां से फिर, है ना, नया कॉकरोच बनने का, है ना, समझ गए बाकी आप, है ना, समझदार हो, ठीक है। अब यहां से बात की गई है, बात की गई है किसकी, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना की। हमने पहले ही चैप्टर शुरू करते ही बोला था कि मोस्ट कॉमन स्पीशी कौन सी है कॉकरोच की, पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। उसकी डेवलपमेंट की बात की गई है जो किस तरीके की होती है, पोरोमेटाबोलस। पोरोमेटाबोलस मतलब क्या है, जो उसकी डेवलपमेंट होगी वो थ्रू निम्फल स्टेज होगी, थ्रू निम्फल स्टेज होगी। अब ये निम्फ क्या होता है, निम्फ क्या होता है, देखो निम्फ जो है वो बिल्कुल लगभग लगभग एडल्ट की तरह दिखाई देता है, एडल्ट की तरह दिखाई देता है। तो ये एडल्ट बनेगा कैसे, मान लो ये निम्फ है, इसको क्या बनना है, धीरे धीरे एडल्ट बनना है, डेवलपमेंट होगी, और इस डेवलपमेंट किस तरीके की है, पोरोमेटाबोलस है, ठीक है। अब ये क्या होगा, इसमें तेरह बार, तेरह थर्टीन टाइम क्या होगी, माउल्टिंग होगी, जब जाके ये निम्फ क्या बनेगा, एडल्ट बनेगा, ठीक है। तो निम्फ और एडल्ट में फर्क क्या, आपको पूछना चाहिए ना कि तेरह बार माउल्टिंग हो रही है तो इसमें फर्क क्या है, कुछ तो फर्क होगा कि इससे ये बन रहा है। फर्क क्या है कि निम्फ के पास क्या होते हैं, विंग्स नहीं होते। निम्फ के पास क्या होते हैं, विंग्स नहीं होते, खाली विंग पैड होते हैं, विंग पैड होते हैं। विंग्स कब आएंगे, जब ये मैच्योर पूरा डेवलप हो जाएगा, एडल्ट बन जाएगा, तब इसके पास क्या आएंगे, विंग्स आएंगे, ठीक है। ये सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। तो हमने यहां पे कॉकरोच की समाप्ति की। Thank you, धन्यवाद।